गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स बच्चो आज आपको कम्प्यूटर में डिवीजन करना है चैप्टर 3 का तो जिसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ट्रू और फॉस हम जिस तरह से बोलते जाएंगे आपको हमारे साथ उसका आंसर देना है हम कोईशिन करेंगा और आपको आणसर देना है सबसे पहले जैसे true है तो true के लिए आप tick करेंगे and या false है statement तो इस statement के लिए आपको क्रॉस करना है то hard disk and computer disk are two type of cigarette memory true यद फॉल्स या आपको लिखना है true तो आप true means tick कर देंगे राम is also known as non-volatile memory तो आपको क्या पढ़ता है Volatile Memory true है यह false Yes, false Rome is type of permanent memory True or false Yes, यदि true है तो टिक करिये Otherwise false है तो Cross Hard disk have a capacity to hold more data than appropriate or pen drive बचो यह आपको इसलिए दे रहे हैं क्योंकि मैंने आपको यह work करा चुके हैं सिर्फ आपको अपना work करके भीजना है 1 kilobyte is equal to 1020 gigabyte तो यह true है false इसे आप हमें homework करके देंगे अब यहाँ पर आपको करना है fill in the missing word जिसको already fill up किया गया है तो आपके वाले इसको देखेंगे समझेंगे कि हाँ यदि यहाँ पर missing word है तो आपको क्या fill करना है आप fill करके देंगे ओके जैसे D और D तो यहाँ पर क्या होगा DVD बच्चो आपको इन सब का full form भी याद होना चाहिए फिर यहाँ पर देखे दिये गए है guess and correct word for its meaning इस तरीके से जैसे आपको यहाँ पर कुछ words दिये statement दिये गए है तो आपको क्या करना है उन से जो भी words बनता है आपको लिए a type of volatile memory तो क्या होता है it means RAM ओके RAM इसी प्रका a type of permanent memory क्या है ROM अभी अपने true false में पढ़ा है न बस आपको वो लिखना है the shortcut for kilobyte kilobyte को हम short form में कैसे लिखते है shortcut में K B I show no as thumb drives jump drives mini USB drives and pocket drives तो बच्चों इसको क्या बोलते है pen drive ओके full form of DVD full form of DVD इसको कैसे लिखते है and R W तो इसको हम कहते है DVD re-write table ओके इसी प्रकार से a 3.5 inch disc तो यह क्या होती है बच्चों इसके लिख सकते हैं 3.5 inch disc को लिखते है floppy disk क्या लिखते है floppy disk floppy की spelling आप लोगों को पता है okay floppy disk इसी प्रकार से what has replaced floppy disk pen drive what has replaced floppy disk pen drive तो बच्चों यह है आपका revision work और इसे आप अपनी notebook में लिखे और साथ में इसका revision करें बच्चों इसके जाए जितने भी मैंने आपको chapter 4 तक revision कराया है one, two, three, four okay तो आपको four chapters की all exercise complete होनी चाहिए learn होनी चाहिए और साथ में question answers भी okay आपका homework है true and false okay bye bye have a nice day